आपने ना चोरी की बड़ी बड़ी घटनाओं के बारे में सुना होगा। बिहार से खबर आई थी कुछ दिनों पहले कि चोर एक ब्रिज चोरी करके ले गए, लेकिन उससे भी बड़ी खबर, अरावली रेंज में ना 31 पहाड़ियाँ चोरी करके ले गए चोर। जी हाँ, बिल्कुल सही, खनन माफिया की हम बात कर रहे हैं। उन्होंने ना इतनी ज्यादा इलीगल माइनिंग की कि 31 जो पहाड़ियाँ हैं ना वो गायब हो गई हैं, जो अब एग्जिस्ट ही नहीं करती। दिल्ली एनसीआर समेत आसपास के राज्यों में जो कंस्ट्रक्शन का मटेरियल इस्तेमाल होता है ना, कंकड़ इत्यादि, यहाँ से चुरा चुरा कर जो मटेरियल है देश के अलग-अलग राज्यों में पहुँचाया गया। आप बताइए, क्या सरकार की सह के बिना ये पॉसिबल है? सरकार के नीचे से ये सब कुछ चल रहा था, पॉसिबल है? आंसर है नो। करप्शन का अद्भुत एग्जाम्पल है अरावली रेंज की इन 31 पहाड़ियों का चोरी होना। आज की डेट है 3 अगस्त 2023। कई सारे आर्टिकल्स आज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले सी राजा मोहन का इंडियन एक्सप्रेस का साउथ एशिया से संबंधित आर्टिकल, दूसरे नंबर पे ट्रेजेक्टरी ऑफ प्रोग्रेस और तीसरे नंबर पे deep tech startups. First important article C Raja Mohan का साउथ एशिया से संबंधित है और आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो, साउथ एशिया के बारे में ना दो बातें प्रचलित हैं। पहली तो चीज, पूरे वर्ल्ड में साउथ एशिया का जो रीजन है ना सबसे कम इंटीग्रेटेड है। क्या मतलब है इस चीज का, सबसे कम इंटीग्रेटेड साउथ एशिया है? इसका मतलब देखो ये है, यहाँ पे देशों के बीच में साउथ एशिया में मतलब इंडिया और आस पड़ोस के जो देश हैं इनकी आपस में कनेक्टिविटी बहुत कम है। आप कंपेयर कीजिए एक तरफ यूरोप को और दूसरी तरफ साउथ एशिया को। यूरोप में एक देश से दूसरे देश में लोग आसानी से ट्रेन के माध्यम से आ जा सकते हैं, बहुत कम ऑब्स्टेकल्स हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर काफी अच्छा है। क्या इंडिया से भूटान में या फिर पाकिस्तान में लोग आसानी से आ जा सकते हैं? आंसर है नो। दूसरा, ट्रेड इन देशों के बीच में आपस में बहुत कम होता है साउथ एशिया में। जहाँ यूरोप में, यूरोप में जो कंट्रीज है ना उनका आपस में trade, for example European Union के मेंबर कंट्रीज के बीच में आपस में ट्रेड 60% होता है, आसियान के मेंबर कंट्रीज में ट्रेड आपस में अगर 27% होता है तो साउथ एशिया में आपस में मेंबर कंट्रीज के बीच ट्रेड कितना होता है? सिर्फ और सिर्फ 5%। समझ गए? तो पॉइंट ये है, साउथ एशिया वर्ल्ड का सबसे कम इंटीग्रेटेड रीजन है। और दूसरी चीज, एक बात यह भी प्रचलित है साउथ एशिया के बारे में कि अगर देखो साउथ एशिया और ज्यादा इंटीग्रेटेड होगा ना, और ज्यादा एकजुट होगा, तो वो सार्क के माध्यम से होगा। सार्क जो रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है ना उसके माध्यम से होगा। सी राजा मोहन जवाब देते हैं दोनों पॉइंट्स का। वो बोलते हैं देखो, पहले वाला पॉइंट तो सही है, साउथ एशिया वर्ल्ड में सबसे कम इंटीग्रेटेड रीजन है, लेकिन दूसरा जो पॉइंट है ना वो गलत है कि साउथ एशिया को इंटीग्रेट करना है तो सार्क की जरूरत पड़ेगी। ये पॉइंट अब गलत साबित हो गया है। सार्क के बिना ही साउथ एशिया अब धीरे धीरे इंटीग्रेट हो रहा है। अब चलिए कहानी हम स्टार्ट करते हैं। देखो, कहानी स्टार्ट होती है 1940s से। आपको पता है 1940s में साउथ एशिया के ये जो देश हैं, ऑलमोस्ट सभी देशों को आज़ादी मिली 1940s में। तो उस समय ना साउथ एशिया के मेंबर कंट्रीज के बीच ना एक डर था। डर क्या था? डर ये था कि अरे यार मुश्किल से तो आज़ादी मिली है, हमें नहीं भैया किसी दूसरे देश से ट्रेड वगैरह करना, हमें तो बस जो हमें चाहिए सब कुछ इंडिया में ही जनरेट हो जाए। पाकिस्तान वाले सोचते थे जो कुछ पाकिस्तान को चाहिए बस इंपोर्ट ना करना पड़े, हम खुद के ऊपर डिपेंड करें, किसी और देश के ऊपर डिपेंड ना करें। ये वाली सोच थी साउथ एशियन कंट्रीज की। सभी देश ये सोचते थे कि किसी और देश से ट्रेड ना करना पड़े, इंपोर्ट ना करना पड़े, हमारा देश सेल्फ सफिशिएंट होना चाहिए, क्योंकि इनको डर था मुश्किल से तो आज़ादी मिली है, दूसरे देश के ऊपर अगर हम निर्भर करेंगे तो फिर से हम गुलाम बन जाएँगे। लेकिन देखो, साउथ एशियन कंट्रीज की जो ये सोच थी ना, धीरे धीरे चेंज हुई जब ग्लोबलाइजेशन आया वर्ल्ड में। यह समय था एटीज का, नाइंटीज का। तो विभिन्न देशों ने ना अपनी इकोनॉमी ओपन करनी स्टार्ट करी। इंडिया ने भी आपको पता है अपनी इकोनॉमी ओपन करी, एलपीजी रिफॉर्म्स आए। इकोनॉमी ओपन करना मतलब जैसे पहले इंडिया डर डर के ट्रेड करता था दूसरे देशों के साथ, दूसरे देश अगर इंडिया में इन्वेस्ट करना चाहते तो इंडिया ज्यादा ओपन नहीं था। बट एलपीजी रिफॉर्म के बाद इंडिया ने अपनी अप्रोच चेंज कर ली। हाँ, हम ट्रेड के लिए तैयार हैं, आप इन्वेस्ट करिए, हम तैयार हैं आपकी इन्वेस्टमेंट लेने के लिए। बट राइटर कहते हैं देखो साउथ एशिया के विभिन्न देशों में ना सेम रिफॉर्म्स नहीं आए, किसी देश में ज्यादा आए, किसी देश में कम आए। जाहिर तौर पे इंडिया में रिफॉर्म्स ज्यादा अच्छे से आए एलपीजी के, और उसका फायदा भी इंडिया को हुआ, लेकिन सभी देशों को इक्वल फायदा नहीं हुआ, फॉर एग्जाम्पल पाकिस्तान को। तो जब ग्लोबलाइजेशन की लहर आई ना एटीज में, नाइंटीज में, तो साउथ एशियन कंट्रीज के बीच में भी ना ट्रेड होने लगा, व्यापार आपस में होने लगा, लेकिन इतना ज्यादा नहीं। क्यों? क्योंकि पॉलिटिकल डिस्प्यूट्स थे विभिन्न देशों के बीच में, जैसे इंडिया पाकिस्तान के बीच में बॉर्डर डिस्प्यूट, इंडिया नेपाल के बीच में कुछ पॉइंट्स को लेकर डिस्प्यूट, इंडिया श्रीलंका के बीच में कुछ पॉइंट्स को लेकर डिस्प्यूट, जैसे कच्चातीवू या फिर तमिल माइनॉरिटी का इश्यूज है श्रीलंका में। तो ये जो पॉलिटिकल डिस्प्यूट्स थे ना साउथ एशियन कंट्रीज के बीच में, उसकी वजह से ग्लोबलाइजेशन का भी ज्यादा फायदा साउथ एशिया को नहीं हो सका, यानी ज्यादा इंटीग्रेट ये रीजन नहीं हो सका। इसके बाद 21वीं सेंचुरी आती है। 21वीं सेंचुरी में भी इंट्रा रीजनल ट्रेड यानी आपस में ट्रेड देखो इंक्रीज तो हुआ, लेकिन पोटेंशियल से बहुत ही कम। सार्क जो ऑर्गेनाइजेशन है ना, बिल्कुल ठंडे बस्ते में है। 2014 के बाद से ही कोई समिट ही नहीं हुआ, क्योंकि पाकिस्तान इंडिया में टेररिज्म प्रमोट करता है, और पाकिस्तान बस एक ही रट लगाए है, कश्मीर। कश्मीर के इशू पर इंडिया बात करने को तैयार नहीं है, इंडिया टेररिज्म के इशू पर बात करने को तैयार है। देखो ना, इंटरव्यू में ना एक क्वेश्चन पूछा गया था, इंटरव्यू बोर्ड ने एक कैंडिडेट से क्वेश्चन पूछा कि इंडिया पाकिस्तान रिलेशंस में सबसे बड़ा इशू क्या है। जानते हो कैंडिडेट ने क्या जवाब दिया? कैंडिडेट ने जवाब दिया कश्मीर। क्या आप भी इस बात से सहमत हो इंडिया और पाकिस्तान के बीच सबसे बड़ा इशू कश्मीर है? आंसर है नो, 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 नो। देखो, इंडिया और पाकिस्तान के बीच में सबसे बड़ा इशू है टेररिज्म। भारतीय सरकार का स्टैंड ये है, Kashmir is not an issue. Kashmir का इशू सेटल्ड है, कश्मीर भारत का एक अभिन्न अंग है, इस मुद्दे पर हम कोई बात नहीं करेंगे, लेकिन आप जो टेररिज्म स्प्रेड कर रहे हो ना इंडिया में, उस पर हम बात करेंगे, ये सबसे बड़ा इशू है। तो आपको समझ होनी चाहिए भारत के स्टैंड के अनुसार क्या लिखना है आंसर में, क्या बोलना है इंटरव्यू में। उस कैंडिडेट के कम ही मार्क्स आए थे, एवरेज आए थे, हालांकि बहुत कम भी नहीं आए थे, लेकिन ऐसे आंसर्स खराब इंप्रेशन डाल देते हैं बोर्ड पर। तो खैर मुद्दे पे आते हैं। देखो, जो पहला पॉइंट था ना कि सार्क तो ठंडे बस्ते में है, पाकिस्तान सार्क में कोई एग्रीमेंट होने नहीं देता, तो क्या साउथ एशिया नहीं इंटीग्रेट हो पाएगा, नहीं डेवलप हो पाएगा? इसका आंसर है नो, क्योंकि पाकिस्तान के बिना अब साउथ एशिया काफी तेजी से ग्रो कर रहा है और इसके पीछे काफी सारे फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल है। फैक्टर नंबर वन, अभी देखो श्रीलंका में, पाकिस्तान में, नेपाल में, सब जगह पर इकोनॉमिक सिचुएशन काफी खराब है, खास करके पाकिस्तान और श्रीलंका। इनको तो आईएमएफ से लोन चाहिए, ये लगातार आईएमएफ से बातचीत कर रहे हैं कि दे दो भैया थोड़ा तो दे दो लोन। तो ना आईएमएफ इनको प्रेशराइज कर रहा है, लोन तो हम दे देंगे, बट आपको ना अपनी आदतें सुधारनी होंगी, आपको अपने पड़ोसी देशों के साथ ट्रेड करना होगा, आपको अपनी इकोनॉमी को ओपन करना होगा, आपको अपनी इकोनॉमी में रिफॉर्म्स लाने होंगे। ये सारा प्रेशर आईएमएफ लगा रहा है श्रीलंका और पाकिस्तान, नेपाल इन देशों के ऊपर। इसका फायदा यह हो रहा है, श्रीलंका और नेपाल जैसे जो देश है ना, वो पहले से अब ज्यादा ओपन है इंडिया के साथ ट्रेड करने के लिए, म्यूचुअल बेनिफिट्स के लिए। हाल ही में हमने देखा श्रीलंका के राष्ट्रपति विक्रमसिंघे भारत की यात्रा पर आए, ट्रेड पे फोकस किया गया। नेपाल के प्रधानमंत्री भी भारत की यात्रा पर आए। मतलब ये जो देश है ना, अब इंडिया के साथ ट्रेड करने पर, इंडिया के साथ इन्वेस्टमेंट के इशू पर पहले से ज़्यादा ओपन है, क्योंकि इनको पता है म्यूचुअल बेनिफिट होगा। और बड़े-बड़े जो इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है ना, वो भी सेम बात बोल रहे हैं। तो ये पहला फैक्टर है। वैसे आपके मन में क्वेश्चन आया होगा, क्या पाकिस्तान भी इंडिया के साथ ट्रेड करने पर ज़्यादा ओपन है? इसका आंसर है नो। पाकिस्तान तो देखो गल्फ की तरफ ज़्यादा इंक्लाइंड है, उसको मदद चाहिए, वो मदद ले रहा है यूएई, सऊदी अरेबिया, कतर इन देशों से।
मतलब इवन पाकिस्तान अपने नेशनल एसेट्स, जैसे हमारे देश में पीएसयू वगैरह नहीं है, बीएसएनएल वगैरह, पाकिस्तान अपने पीएसयूज वगैरह को बेच रहा है इन गल्फ कंट्रीज को। इंडिया में तो ये बहुत बड़ा इशू बन जाता, लेकिन पाकिस्तान में ये इतना बड़ा इशू नहीं बन रहा है। अभी इंडिया और पाकिस्तान के बीच में नियर फ्यूचर में ट्रेड इंक्रीज होने की कोई बहुत ज़्यादा संभावना नहीं है। ट्रेड होगा भी तो वाया थर्ड थर्ड कंट्री होगा, जैसे सामान पहले इंडिया से दुबई में जाएगा, फिर दुबई से पाकिस्तान में आएगा, इस प्रकार से ट्रेड होता रहेगा। अब दूसरे फैक्टर की बात करते हैं, क्यों साउथ एशिया सार्क के बिना भी इंटीग्रेट हो रहा है। दूसरा फैक्टर है, इंडिया की इकोनॉमी का साइज बहुत बड़ा हो गया है, इंडिया की इकोनॉमी काफी तेजी से ग्रो कर रही है। इस वजह से भी जो पड़ोसी देश हैं वो इंडिया के साथ ट्रेड को इंक्रीज करना चाहते हैं। आज के समय में आप देखिए, बांग्लादेश इंडिया का फोर्थ लार्जेस्ट डेस्टिनेशन है एक्सपोर्ट के मामले में। 2022 में 16 बिलियन डॉलर्स इंडिया ने एक्सपोर्ट किया बांग्लादेश को। इंडिया का एक्सपोर्ट श्रीलंका में 2022 में रहा 6 बिलियन डॉलर्स। तीसरा पॉइंट, नेपाल में इंडिया का एक्सपोर्ट 2022 में रहा 8.5 बिलियन डॉलर्स। और देखो पाकिस्तान की बात करें, ट्रेड कम है लेकिन पोटेंशियल इंडिया पाकिस्तान ट्रेड का 37 बिलियन डॉलर्स का है, बहुत ही ज्यादा। चूंकि इंडिया का पाकिस्तान को छोड़ के बाकी पड़ोसी देशों के साथ ट्रेड इंक्रीज हो रहा है, इंडिया ज्यादा एक्सपोर्ट कर रहा है, इस वजह से ना कनेक्टिविटी भी इंप्रूव हो रही है पहले से काफी ज्यादा तेजी से। ट्रांस बॉर्डर प्रोजेक्ट्स जैसे देखो rail connectivity, road connectivity, energy grid connectivity, financial digital connectivity, हर तरह की जो कनेक्टिविटी है, जैसे यूपीआई इस्तेमाल होगा श्रीलंका में, हर प्रकार की कनेक्टिविटी इंडिया की अपने पड़ोसी देशों के साथ इंप्रूव हो रही है। अब बात करते हैं लास्ट में तीसरे पॉइंट की, क्यों साउथ एशिया पाकिस्तान के बिना भी इंटीग्रेट हो रहा है। इसका तीसरा फैक्टर है, तीसरा रीजन है ग्रेट पावर स्ट्रगल। अभी देखो यूएसए और चाइना के बीच में स्ट्रगल चल रहा है पूरे वर्ल्ड के देशों को अपने इन्फ्लुएंस में लेने के लिए, अपने ग्रुप में लेने के लिए। चाइना ने तो इसके लिए बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव भी लॉन्च किया था, बट देखो यूएसए और यूएसए के अलायंस कंट्रीज ये चाहते हैं कि किसी भी प्रकार से साउथ एशिया के जो देश हैं वो चाइना के इन्फ्लुएंस में नहीं जाने चाहिए। तो यूएसए और यूएसए के अलाय कंट्रीज ना साउथ एशिया के देशों को, फॉर एग्जांपल नेपाल को, श्रीलंका को इवन मदद देने को तैयार हैं कि हम आपके यहाँ पे डेवलपमेंट लाएंगे, हम आपको एड देंगे, बट आप चाइना के belt and road initiative project से ज़्यादा मत जुड़िए, मतलब इसका ज़्यादा फायदा आप मत उठाइए। जैसे देखो एग्जाम्पल के तौर पर यूएसए ने नेपाल को 500 मिलियन डॉलर्स की मदद दी मिलेनियम चैलेंज ग्रांट। किस लिए दी? कि भैया आप इंडिया के साथ एनर्जी और रोड कनेक्टिविटी अपनी इंप्रूव कर लो। मतलब आपस में आप इलेक्ट्रिसिटी बेच को खरीद को इसके लिए ग्रिड इस्टाब्लिश करना है तो ग्रिड इस्टाब्लिश कर लो, रोड इस्टाब्लिश करना है तो रोड इस्टाब्लिश कर लो। क्यों? सिर्फ़ इसलिए क्योंकि नेपाल चाइना की तरफ़ मत जाए, नेपाल इंडिया की साइड जाए और इंडिया आज के समय में ज़्यादा इंक्लाइंड यूएसए की तरफ़ है। इसके अलावा आप और भी देखिए, जापान साउथ एशिया में सब रीजनल कनेक्टिविटी इंप्रूव कर रहा है। जैसे देखो इंडिया और बांग्लादेश के बीच में, इसकी वजह से ईस्टर्न सब कॉन्टिनेंट का, जैसे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में जो ईस्टर्न पार्ट है ना, जिसमें इंडिया आता है, बांग्लादेश आता है, म्यांमार तो खैर साउथ ईस्ट एशिया में आ जाएगा। मतलब इस साइड में, इंडिया के ईस्ट की साइड में कनेक्टिविटी इंप्रूव हो जाए, इस, इसलिए जापान भी इन्वेस्ट कर रहा है। सिर्फ़ इसलिए क्यों? क्योंकि बांग्लादेश जो है वो चाइना की साइड ना जाए। हाल ही में ना फ्रांस के राष्ट्रपति मैक्रोन ने पता कौन से देश की यात्रा की? श्रीलंका की। आप सोचो कि श्रीलंका और फ्रांस का आपस में क्या लेना देना, बस इसीलिए कि श्रीलंका रोल प्ले कर सकता है फ्रांस के इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी में। श्रीलंका की लोकेशन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है इंडियन ओशन में, और इंडियन ओशन में फ्रांस के रीयूनियन आइलैंड्स भी हैं। पहले फ्रांस ने काफी कॉलोनीज बनाई थी ब्रिटेन की तरह, रीयूनियन आइलैंड्स इंडियन ओशन में आज भी फ्रांस के पास हैं। तो इस वजह से मैक्रोन जो है वो श्रीलंका की यात्रा पर गए। कहने का मतलब ये है, पॉइंट आप समझने की कोशिश कीजिए, आज के समय में ना एक्सटर्नल पुश आ रहा है कि साउथ एशिया के जो देश हैं आपस में और ज्यादा इंटीग्रेट करें, आपस में ट्रेड करें और चाइना की साइड ना जाएँ। ये पुश आ रहा है वेस्टर्न कंट्रीज की तरफ से। इस वजह से भी पाकिस्तान को छोड़ दें तो बाकी देशों के बीच में कनेक्टिविटी जो है वो इंप्रूव हो रही है और साउथ एशिया इंटीग्रेट हो रहा है। और देखो इससे इंडिया को भी फायदा हुआ है, क्योंकि इससे पहले ना चाइना अपना इन्फ्लुएंस इंक्रीज करता जा रहा था साउथ एशिया में, और इंडिया के पास ना करने के लिए ज़्यादा कुछ था नहीं, क्योंकि इंडिया की इकोनॉमी ज़्यादा तेज़ी से ग्रो नहीं कर रही थी, इंडिया के पास इतने पैसे नहीं थे कि वो चाइना के इन्वेस्टमेंट का मुकाबला कर सके। बट अब इंडिया ना वेस्टर्न कंट्रीज के साथ मिलके, वो देश जिनके साथ इंडिया की सोच मिलती है, दोनों का दुश्मन कॉमन चाइना है, उन देशों के साथ मिलके अब इंडिया साउथ एशिया रीजन में चाइना का मुकाबला कर रहा है। चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के अल्टरनेटिव के रूप में इंडिया अपने प्रोजेक्ट्स प्रपोज करता है पड़ोसी देशों को, साउथ एशियन कंट्रीज को। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे।
इसके बाद next article, trajectory of progress must change, मतलब प्रोग्रेस का जो रास्ता है वो चेंज होना चाहिए। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो आर्टिकल की शुरुआत में ऐसी ऐसी बातें बोली जाती हैं कि जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी इंडिया के पास है, पहले जी सेवन वर्ल्ड से रिलेटेड फैसले लिया करता था, लेकिन फाइनेंशियल क्राइसिस आए तो मजबूर होना पड़ा डेवलप कंट्रीज को कि इस ऑर्गेनाइजेशन को एक्सपेंड किया जाए, तो एक अल्टरनेटिव इमर्ज होके आया जी ट्वेंटी, जिसमें इमर्जिंग इकोनॉमीज को शामिल किया गया, जैसे इंडिया, चाइना, ये सब। मुद्दे पे आते हैं, मतलब पॉइंट पे आते हैं। राइटर कहते हैं ग्लोबल गवर्नेंस ना अभी खराब शेप में है। इसका मतलब देखो सिर्फ ये नहीं कि यूक्रेन रशिया के बीच में वार चल रहा है, मतलब ना सिर्फ मिलिट्री वेपन्स की सहायता से लड़े जाना वाला वार, बल्कि ट्रेड वार भी यूएस और चाइना के बीच में किस प्रकार से यूएस ने चाइना की बहुत सारी कंपनीज के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाई हुई हैं। बहुत सारे लाखों लोग ऐसे हैं जो अपने देश को छोड़ के दूसरे देशों में जाना चाहते हैं अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटीज के लिए, लेकिन जा नहीं पाते। बीच में ही समुद्र में डेथ हो जाती है, बॉर्डर क्रॉस करते वक्त डेथ हो जाती है। मतलब एक तरफ देखो इतनी ज्यादा गरीबी है, लोग दो वक्त की रोटी का जुगाड़ नहीं कर पा रहे हैं, दूसरी तरफ कुछ मल्टी बिलियनर ऐसे हैं जो देखो स्पेस वेंचर पे काम कर रहे हैं, जिसकी सहायता से अगर कोई अमीर व्यक्ति स्पेस में जाना चाहता है राइड के लिए तो वो जा सकता है। इन प्रोजेक्ट्स पे भी कुछ मल्टी बिलियनर काम कर रहे हैं। तो देखो ये बहुत बड़ी आयरनी है, क्योंकि जो ये स्पेस राइड होगी इसका फायदा कौन उठा पाएगा? जो उठा पाएंगे वो भी तो बहुत ही ज्यादा अमीर होंगे ना। तो वर्ल्ड की जो प्रायोरिटीज हैं क्या सही जगह पे हैं? आंसर है नो। देखो जो इकोनॉमिस्ट हैं या फिर स्टैटिस्टिशियन हैं वो आपको रेगुलर मिलेंगे डेटा प्रेजेंट करते हुए कि देखो गरीबी कितनी कम हुई है, अभी गरीबी का ये रेशियो है। लेकिन देखो कितना ही नंबर्स की सहायता से ये दिखा दिया जाए कि गरीबी कम हुई है, आप अपने आस पड़ोस में झांक के देख लीजिए क्या वास्तव में गरीबी कम हुई है। आपको शायद जानने को मिलेगा कि अभी भी गरीब लोगों की संख्या बहुत ज्यादा है। अभी आप देखिए जो कंजम्पशन का मॉडल विभिन्न देशों ने अपनाया हुआ है ना, इसको हमारा प्लेनेट यानी अर्थ ज्यादा समय तक नहीं झेल पाएगा। कितना तेजी से अर्थ का जो एवरेज टेम्परेचर है वो गर्म हो रहा है और जिसका कंसिक्वेंसेस हमने देखे। इसलिए कंजप्शन सेंट्रिक जो मॉडल है ना, इसे हमने चेंज करना होगा। और सिर्फ इकोनॉमिक ग्रोथ से काम नहीं चलेगा कि हाँ किसी देश की इकोनॉमी जब ज़्यादा ग्रोथ रेट से ग्रो करेगी तो मतलब उस देश की समस्याएँ सोल्व हो जाएँगी। नहीं, ज़्यादा इकोनॉमिक ग्रोथ रेट से वर्ल्ड की प्रॉब्लम्स का समाधान नहीं होगा। जो ग्रोथ रेट है ना, वो सस्टेनेबल भी होनी चाहिए, इक्विटेबल भी होनी चाहिए। इक्विटेबल मतलब ग्रोथ का फायदा सभी सेक्शंस को मिले, सभी लोगों को मिले। और दूसरी तरफ ग्रोथ ऐसी होनी चाहिए कि ऐसा नहीं कि अभी तीन चार सालों के लिए तेजी से वो देश ग्रो कर जाएगा क्योंकि रिसोर्सेज का एक्सप्लोइटेशन चल रहा है, लेकिन आगे जाके ग्रोथ एकदम से डाउन हो जाएगी। ऐसा नहीं, सस्टेनेबल होनी चाहिए। आने वाले जनरेशंस के लिए भी कुछ हम छोड़ सकें वैसी ग्रोथ होनी चाहिए। इंडिया वैसे देखो, इंडिया के पास आज के समय में जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी है और इंडिया वासुदेव कुटुंबकम के सिद्धांत पर आगे चलता है, मतलब one earth one family one future. सभी लोगों को, सभी ह्यूमन बींग्स को इंडिया एक परिवार मानता है। इंडिया ये भी बात करता है कि वर्ल्ड के सभी लोगों की लाइफ अच्छी हो, इसके लिए प्रयास होने चाहिए। लेकिन देखो राइटर ये बोलते हैं, जिस अप्रोच के साथ प्रॉब्लम क्रिएट हुई है, जिस प्रॉब्लम, जिस अप्रोच की वजह से प्रॉब्लम क्रिएट हुई है, उसी अप्रोच से आप प्रॉब्लम सोल्व करने की कोशिश करोगे ना तो प्रॉब्लम आपकी कभी सोल्व नहीं होगी। समझ गए? मतलब जिस आइडियोलॉजी के साथ आप चल रहे थे कि कंजम्पशन करो, ग्रोथ होगी, सबका फायदा होगा, उसी की वजह से तो प्रॉब्लम क्रिएट हुई है। अगर आप उसी सोच के साथ प्रॉब्लम का समाधान करोगे तो बल्कि प्रॉब्लम और ज्यादा बढ़ जाएगी। 2015 में ना सभी कंट्रीज ने 17 यूएन सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अडोप्ट किया था। ये अचीव करने हैं 2030 से पहले, और टाइम देखो काफी तेजी से बीत रहा है। जो अमीर देश हैं वो एमिशंस को एक लेवल से ज़्यादा कम करने के लिए तैयार नहीं है। वो कह रहे हैं डेवलपिंग कंट्रीज भी एमिशंस को कम करें। वो रिस्पॉन्सिबिलिटी ही लेने को तैयार नहीं है कि ऐतिहासिक रूप से हम ही रिस्पॉन्सिबल हैं आज जो प्लेनेट गर्म हो रहा है इसके लिए। एम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम सिर्फ देखो गरीब देशों में नहीं है, डेवलपिंग कंट्रीज में नहीं है, इवन रिच कंट्रीज भी अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम से जूझ रही हैं। हालाँकि डेवलपिंग कंट्रीज में ये प्रॉब्लम ज़्यादा है। और देखो ये जो एसडीजी गोल्स है ना, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, 17 गोल्स हैं, 169 टारगेट हैं। राइटर ये कहते हैं देखो ये जो गोल्स है ना, अब अलग-अलग देशों का स्टेटस जो है ना इन 17 गोल्स के बारे में अलग-अलग हैं। सभी देशों की प्रॉब्लम्स अलग-अलग हैं, सभी देशों की प्रॉब्लम सेम, सेम नहीं है। कहीं पर पानी की दिक्कत है तो कहीं पे गरीबी की दिक्कत है, कहीं पे नदियों की दिक्कत है, कहीं पे डिजीज की दिक्कत है। हर जगह पे हर देश में प्रॉब्लम अलग-अलग है। तो सेम अप्रोच के साथ आप प्रॉब्लम सोल्व नहीं कर सकते। जहाँ पे देखो जो आइलैंड कंट्रीज हैं वो डूब रही हैं, उनकी पहली प्रायोरिटी ये है समुद्र में पानी का लेवल नहीं इंक्रीज होना चाहिए। जो लैंड लॉक कंट्रीज हैं उनकी प्रॉब्लम अलग है। मतलब पॉइंट ये है, कोई एक ग्लोबल सॉल्यूशन इन्वायरमेंट के लिए, कोई एक ग्लोबल सॉल्यूशन सोसाइटी के लिए, पूरे वर्ल्ड के लिए कोई एक इकोनॉमिक सॉल्यूशन अप्लाई नहीं किया जा सकता।
जो लोग ग्राउंड पे है ना, उन्हीं को पता है कि हमारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या है। बट ना वर्ल्ड में अप्रोच कैसे चलती है? टॉप डाउन अप्रोच चलती है। टॉप डाउन मतलब जैसे हमारे देश में मान लीजिए आप, जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट में मान लीजिए, पावर जो है वो सेंट्रलाइज है। कुछ ही लोग जो हैं, जो सरकार की हायरार्की में ऊपर आते हैं ना, वो फैसला लेते हैं पूरे भारत के लिए, जबकि भारत जैसे एग्जाम्पल के तौर पे कितना डाइवर्स है। झारखंड के ट्राइबल्स की अलग सिचुएशन है, नॉर्थ ईस्ट में जो लोग रहते हैं उनकी सिचुएशन अलग है, राजस्थान में जो डेजर्ट के एरिया में रहते हैं उनकी सिचुएशन अलग है। तो लोकल्स को डिसीजन मेकिंग में शामिल करना जरूरी है कि आपकी जो प्रॉब्लम है उसका समाधान क्या है। ऑलमोस्ट सभी देश जो हैं वो किस पे फोकस करते हैं? पर कैपिटा इनकम पे, इवन लाइफ एक्सपेक्टेंसी पे कि एवरेज जो पर्सन है कितने साल जीता है किसी देश में। लेकिन देखो राइटर कहते हैं ये इंडिकेटर्स ना सिर्फ 20% प्रोग्रेस को इंडिकेट करते हैं, बाकी 80% प्रोग्रेस आपको जाननी है ना कि वास्तव में प्रोग्रेस हुई है या फिर नहीं हुई है, तो आपको लोकल सिचुएशन देखनी होगी, आपको स्पेसिफिक कंटेक्स्ट में जाना होगा कि किस रीजन की हम बात कर रहे हैं। एक इंस्टीट्यूट है मैकिन्से ग्लोबल इंस्टीट्यूट, इन्होंने ना पूरे वर्ल्ड को चालीस हजार माइक्रो रीजन्स में डिवाइड किया कि यहां पर देखो ये सारे अलग-अलग टाइप के रीजन हैं, एक रीजन बाकियों से अलग है। लास्ट में राइटर के द्वारा बोला जाता है डेमोक्रेसी की जो फेमस डेफिनेशन है, government for the people by the people of the people. लेकिन देखो हमारे देश में और बाकी बहुत सारे देशों में ना टॉप डाउन अप्रोच को ही फॉलो किया जाता है, लोकल गवर्नेंस ना के बराबर है। पूर्ण स्वराज की हम बात करते थे आज़ादी से पहले भी, लेकिन पूरा स्वराज ना अभी तक इंडिया में कभी आया ही नहीं। लोकल बॉडीज जो हैं वो एम्पावर्ड नहीं है, उनके पास पैसे नहीं है, पावर्स नहीं है, फंक्शंस नहीं है। तीन एफ की हम बात करते हैं ना, फाइनेंस, फंक्शंस और फंक्शनरी, ये चीज़ें हैं नहीं हमारे देश में लोकल बॉडीज़ के पास। तो जब तक आप लोकल बॉडीज़ को एम्पावर नहीं करोगे पूर्ण स्वराज नहीं आएगा। अभी जैसे जी ट्वेंटी का समिट होगा प्रगति मैदान में, जिसका हाल ही में इनाग्रेशन किया गया प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा। राइटर कहते हैं देखो कोई भी रेजोल्यूशन अडोप्ट कर लिया जाए इस समिट में जो सितंबर में होगा, लेकिन देखो फर्क नहीं पड़ेगा। पावर में जो आज बैठे लोग हैं हो सकता है कल चेंज हो जाएं, नए लोग आ जाएं, फिर भी फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि गवर्नेंस का जो तरीका है ना वही वही रहता है। टॉप डाउन, टॉप में बैठ के डिसीजन लिए जाते हैं, एक्सपर्ट ड्रिवन डिसीजन लिए जाते हैं, सेंट्रलाइज सिस्टम होता है, लोकल लोगों को शामिल नहीं किया जाता प्रॉब्लम सोल्विंग में, लोकल लोगों की राय नहीं ली जाती, उनको डिसीजन मेकिंग में नहीं शामिल किया जाता। जब तक देखो ये सब चीज़ें एड्रेस नहीं होंगी ना, तब तक फिर जो प्रोग्रेस की जो ट्रेजेक्ट्री है वो सेम टू सेम रहेगी। ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे।
इसके बाद next article deep tech startups से संबंधित है और आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो, हमारे देश में ना पिछले कुछ सालों में स्टार्टअप बूम देखने को मिला है। शार्क टैंक जैसे प्रोग्राम भी आने लगे हैं। मतलब देश का जो यूथ है वो आकर्षित हुआ है स्टार्टअप्स की तरफ, ये अच्छी बात है। और देखो, ना सिर्फ अर्बन एरियाज में बल्कि रूरल एरियाज में भी स्टार्टअप्स देखने को मिल रहे हैं, ये अच्छी बात है। और ना सिर्फ टीयर वन सिटीज में जैसे बेंगलोर, चेन्नई, दिल्ली जैसी सिटीज में, बल्कि tier two, tier three cities में भी स्टार्टअप्स देखने को मिले हैं। और इनमें से ना बहुत सारे स्टार्टअप्स जो है ना डीप टेक स्टार्टअप्स भी हैं। सबसे बड़ा क्वेश्चन यही है कि ये डीप टेक स्टार्टअप्स कौन से हैं। देखो, ऐसे स्टार्टअप्स जो एडवांस टेक्नोलॉजी, एडवांस इंजीनियरिंग के आधार पे जिन्होंने अपना मॉडल इस्टेब्लिश किया है, ऐसे स्टार्टअप्स जो इतनी टेक्नोलॉजी में एडवांसमेंट लेके आ रहे हैं कि इससे सोसाइटी में जीवन कैसे जिया जाता है उस पर इंपैक्ट पड़ेगा, कुछ अपने आप में बिल्कुल ही नए तरह का प्रोडक्ट जो मार्केट में एग्जिस्ट ही नहीं करता, तो ऐसे जो स्टार्टअप्स होते हैं ना वो डीप टेक स्टार्टअप्स होते हैं। जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके या फिर इंटरनेट ऑफ द थिंग्स, बिल्कुल नए तरह का प्रोडक्ट जो मार्केट में एग्जिस्ट ही नहीं करता, जिससे लोगों का जीवन बदल जाएगा। तो ऐसे जो स्टार्टअप्स हैं ना वो हैं डीप टेक स्टार्टअप्स। ऐसे स्टार्टअप्स भी हमारे देश में अब काफ़ी ज़्यादा आने लगे हैं। मतलब ऐसा नहीं कि पहले तो इंडिया में ना सारे इंटरनेट बेस्ड स्टार्टअप आया करते थे, स्विगी आ गया, जोमेटो आ गया, सारे इंटरनेट बेस्ड। लेकिन अब space based startup, remote sensing, artificial intelligence, robotics, biotech, pharma, electric vehicles, drone, telecommunication, semiconductor, defence और भी अनेकों तरह के स्टार्टअप्स हमारे देश में आने लगे हैं। देखो, बात करें डीप टेक स्टार्टअप की, डीप टेक स्टार्टअप में दिक्कत पता है क्या आती है? बहुत समय लग जाता है प्रोडक्ट आने में, और दूसरा देखो पैसा बहुत ज़्यादा लगता है रिसर्च में। मतलब आप एक ऐसा प्रोडक्ट बना रहे हो जिससे लोगों का जीवन चेंज हो जाएगा, जो एडवांस टेक्नोलॉजी के आधार पे है, ऐसा प्रोडक्ट लाने में लंबा समय लग जाता है, ज़्यादा कैपिटल की आवश्यकता है, पेशेंस चाहिए। बट आमतौर पे ना बहुत कम लोग तैयार होते हैं इन्वेस्टमेंट के लिए ऐसे स्टार्टअप्स में, क्योंकि उनको पता है फंडिंग डूब सकती है, ऐसा प्रोडक्ट हो सकता है बने ना बने तो हमारी जो इन्वेस्टमेंट है वो डूब जाएगी। बट राइटर कहते हैं अच्छी चीज़ ये है, हमारे देश में ना डीप टेक स्टार्टअप्स का अब इकोसिस्टम बन रहा है धीरे धीरे। जैसे आईआईटी मद्रास रिसर्च पार्क है, मतलब जो सरकार की या फिर पीएसयूज की लैब्स है ना, वो भी मदद कर रही हैं डीप टेक स्टार्टअप्स में। आईआईटी मद्रास में रिसर्च पार्क है, यहाँ पे ना 200 डीप टेक कंपनीज को तैयार किया गया है, मतलब उनकी हेल्प की गई है इन स्टार्टअप्स की, आईआईटी मद्रास की रिसर्च पार्क लैब ने। और जिन 200 टेक कंपनीज की, डीप टेक कंपनीज की मदद की है ना आईआईटी मद्रास की लैब ने, उनकी कंबाइंड वैल्यूएशन पचास हजार करोड़ है। एग्जाम्पल है, समझ गए। एक और एग्जाम्पल देखिए, डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी का एक सेंटर है सी कैंप, ये भी सात डीप बायोटेक स्टार्टअप्स की मदद कर रहा है और इन सात बायोटेक स्टार्टअप्स की जो कंबाइंड वैल्यूएशन है वो 550 करोड़ है। बस दो एग्जाम्पल समझ लिया आपने, बहुत है। मतलब क्या है, deep start deep tech startups है ना, उनकी मदद सरकारी लैब्स के द्वारा भी की जा रही है। इवन देखो जो बड़े-बड़े इंडस्ट्री लीडर्स हैं ना, वो भी रिस्क लेने को तैयार हैं डीप टेक स्टार्टअप के थ्रू, इसमें इन्वेस्ट करके। वो खुद से रिस्क नहीं लेते। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अंबानी अदानी खुद से रिसर्च पे पैसा नहीं लगाएँगे नई टेक्नोलॉजीज पर। उनको ये लगता है कि हम लगाएँगे ना, फाइनेंशियल मार्केट हमारी काफी छानबीन करेगा, फिर लोग कयास भी लगाएँगे कि अंबानी फेल हो गया इस मामले में। इसलिए ये क्या करते हैं, ये इनको एक रास्ता मिला है कि जो ये डीप टेक स्टार्टअप अभी इमर्ज हो रहे हैं ना, इनमें हम पैसा लगाएँ। जैसे देखो माइक्रोसॉफ्ट ने ना चैट जीपीटी में पैसे लगाए थे ओपन एआई में, और बाद में ओपन एआई सक्सेसफुल हो गया, चैट जीपीटी आ गया, तो माइक्रोसॉफ्ट ने जितना पैसा लगाया था ना सब पूरा हो गया, और इतना फायदा अब माइक्रोसॉफ्ट को आने वाले समय में होने वाला है, आप देखोगे। उसी प्रकार से ये अंबानी अदानी टाइप के लोग हैं ना, ये क्या करना चाहते हैं, डीप टेक स्टार्टअप जो हमारे देश में इमर्ज हो रहे हैं इनमें पैसा लगाना चाहते हैं, ताकि बाद में ये सक्सेसफुल होंगे तो फिर इनका फायदा अंबानी अदानी को भी होगा। डायरेक्टली वो रिसर्च में पैसा लगाएँगे तो उनकी बहुत छानबीन होती है, पूरी मार्केट को पता लग जाता है, फिर उनके शेयर डाउन हो जाते हैं। इसलिए वो एक खुद से ये रिस्क नहीं लेना चाहते, वो रिस्क लेना चाहते हैं डीप टेक स्टार्टअप के थ्रू। उसी प्रकार से सरकार है, सरकार मान लीजिए सीधा 2000 करोड़ में नहीं लगाएगी रिसर्च में, सरकार को डर लगेगा कि हमारा जो वोटर है, जो अपोजिशन है, वो आरोप लगाएगा कि आपने इतने पैसे लगा दिए रिसर्च में, कुछ भी सामने नहीं आया। इससे अच्छा ये है कि इन डीप टेक स्टार्टअप्स की ना मदद की जाए लैब्स के थ्रू, जो सरकार कर रही है। समझ गए? तो मतलब रिस्क की भाषा जो है ना, अब समझने लगा है हमारे देश में पॉलिटिशियंस भी, मतलब सरकार में बैठे लोग भी, इंडस्ट्री के लीडर्स भी। इसलिए जब कोई डीप टेक स्टार्टअप फंडिंग के लिए जाता है तो नेगोशिएशन में भी ये बातें कंसीडर की जाती हैं कि रिस्क काफ़ी ज़्यादा है, ये सब चीज़ें कंसीडर की जाती हैं। अब दो चीज़ें लास्ट में राइटर सजेस्ट करते हैं। एक तो देखो हमारे देश में ना स्टार्टअप इंडिया 2.0 की आवश्यकता है। डीप टेक स्टार्टअप को ना अभी भी कैपिटल की आवश्यकता काफ़ी ज़्यादा होती है, इसलिए एग्जिस्टिंग जो सिडबी फंड ऑफ फंड्स है ना, जो हमारे देश में स्टार्टअप सिस्टम को बूस्ट करने के लिए है, स्टार्टअप्स को फंड देने के लिए है, ये जो फंड है ना, इसका सरकार ज़्यादा अच्छे से इस्तेमाल करे हमारे देश में डीप टेक स्टार्टअप्स को सपोर्ट करने के लिए। और सरकार इंडस्ट्री लीडर्स को भी एंकरेज करे कि आप और ज़्यादा अपना जो फंड्स है रिसर्च के लिए वो डाइवर्ट कीजिए डीप टेक स्टार्टअप की तरफ, ताकि हमारे देश में ज़्यादा अच्छे से टेक्नोलॉजी आए। नेक्स्ट चीज़ एक और हमें जो करने की आवश्यकता है, देखो हमारे देश में जो ये deep tech startups technology develop कर रहे हैं ना, सरकार की कोशिश होनी चाहिए कि विभिन्न मिनिस्ट्रीज, हमारा डिफेंस, स्मार्ट सिटीज, हेल्थ, वो इन टेक्नोलॉजीज को यूज भी करें, प्रोक्योर करें और यूज भी करें। इससे इन टेक्नोलॉजीज का यूज बढ़ेगा, वर्ल्ड इन टेक्नोलॉजीज को देखेगा, बल्कि जो हमारे स्टार्टअप ओनर्स हैं उनको भी मोटिवेशन आएगा। तो ये सरकार को करना चाहिए कि विभिन्न मिनिस्ट्रीज में डीप टेक स्टार्टअप्स के द्वारा डेवलप किए गए प्रोडक्ट्स, टेक्नोलॉजीज, उनका इस्तेमाल हो। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया डीप टेक स्टार्टअप्स से संबंधित। चलते हैं आगे। इसके बाद आज का क्वेश्चन भी देख लीजिए। रशिया यूक्रेन के बीच में वार चल रहा है। अलग अलग देशों ने अपनी सहूलियत के हिसाब से, नेशनल इंटरेस्ट के हिसाब से स्टैंड ले लिया है, लेकिन इस युद्ध का सोसाइटी पर काफ़ी गहरा असर हुआ है, ह्यूमन ट्रेजिडीज भी हुई हैं। क्या एथिकल इश्यूज कंसिडर किए जाने चाहिए युद्ध स्टार्ट करने से पहले? इस वार जो ये चल रहा है इसमें क्या एथिकल इश्यूज इन्वॉल्व हैं? सबसे पहले देखो प्रिंसिपल ऑफ नॉन इंटरवेंशन, मतलब एक देश को दूसरे देश के अंदर इंटरवेंशन नहीं करना चाहिए, ये उसकी सोवरेनिटी का उल्लंघन होता है। हालाँकि जिस देश ने इंटरवेंशन किया है, फॉर एग्जांपल इस देश में रशिया ने, वो ये भी कह सकता है कि ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हो रहा था उन लोगों का जो रशियन बोल रहे थे यूक्रेन में, इस वजह से हमें मजबूरी में इंटरवेंशन करना पड़ा। नेक्स्ट एथिकल इशू है प्रिंसिपल ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी, मतलब देखो जितनी फोर्स की आवश्यकता थी ऑब्जेक्टिव अचीव करने के लिए उतनी फोर्स का इस्तेमाल होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने, मतलब आपका पर्पस छोटा सा था लेकिन आपने इतना बड़ा युद्ध छेड़ दिया किसी दूसरे देश के ऊपर, तो यहाँ पे प्रिंसिपल ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी जो है वो भी वायलेट होता है। नेक्स्ट प्रिंसिपल ऑफ डिस्क्रिमिनेशन, आप मिलिट्री पर्सनल के बीच में और सिविलियंस के बीच में डिस्क्रिमिनेट ही नहीं कर रहे हो, इवन सिविलियन जो ठिकाने हैं उन पे भी बम बरसा रहे हो, तो ये भी एथिक्स के अगेंस्ट है, ये भी कंसिडर किया जाना चाहिए वार स्टार्ट करने से पहले कि हम जो अटैक करेंगे सिर्फ मिलिट्री जो लोकेशंस हैं, साइट्स हैं, उनको अटैक करेंगे, सिविलियन साइट्स को नहीं करेंगे। नेक्स्ट, जो ह्यूमन राइट्स का वायलेशन होगा, युद्ध स्टार्ट होने पे ह्यूमन राइट्स का कितना वायलेशन होगा, ह्यूमैनिटेरियन सिचुएशन खराब हो जाएगी, ये इशू भी समझना चाहिए युद्ध स्टार्ट करने से पहले। और सबसे लास्ट में इकोनॉमिक और इन्वायरमेंट कंसिक्वेंसेस क्या होंगे वार के। जैसे देखो यूक्रेन रशिया वार में न्यूक्लियर रेडिएशन के फैलने का कितना खतरा पैदा हो गया था, जिससे ना सिर्फ़ ह्यूमन बींग्स को बल्कि पूरे इन्वायरमेंट को नुकसान होता। तो ऐसे इश्यूज़ भी कंसिडर करने चाहिए युद्ध स्टार्ट करने से पहले। तो ये सारी पॉइंट्स आप लिख सकते हो। अब लास्ट में आप देख लीजिए, कल जो हमने आर्टिकल्स डिस्कस किए थे, यानी 2 अगस्त के एडिटोरियल की समरी, हमने इसरो रॉकेट डेब्रीज वाला आर्टिकल डिस्कस किया कि ऑस्ट्रेलिया के एक कोस्ट पर टुकड़ा मिला था रॉकेट का, बाद में छानबीन की गई तो वो इंडिया का मिला। तो क्या इंडिया को इसके लिए हर्जाना देना पड़ेगा, क्या कोई कन्वेंशन है? जी हाँ, इसके लिए कन्वेंशन है जिसका नाम है convention on international liability for damage caused by space objects और liability convention 1972। Outer space treaty में जो इश्यूज कवर नहीं होते उनको कवर करने के लिए कुछ कन्वेंशन है, उसी में से एक है ये लायबिलिटी कन्वेंशन। क्या पहले किसी ने हर्जाना दिया है? यूएसएसआर का एक सैटेलाइट गिर गया था जो न्यूक्लियर जो मटेरियल है वो कैरी आउट किए हुए था, कनाडा में गिर गया था, तो उन्होंने तीन मिलियन डॉलर्स दिए थे यूएसएसआर ने उस समय कनाडा को, समझ गए। तो इसरो ने भी मान लिया है कि ये पीएसएलवी का टुकड़ा है, लेकिन अभी हर्जाना मांगा नहीं है ऑस्ट्रेलिया ने, और शायद मांगेगा भी नहीं क्योंकि बहुत ज़्यादा नुकसान उनको हुआ नहीं है। इसके बाद आईएम बिल से संबंधित आर्टिकल था। 2017 के एक्ट में काफ़ी सारी पावर्स दी गई थी आईएम के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स को, लेकिन अब नया बिल आया है, उनसे पावर छीनी जा रही हैं, क्योंकि पिछले छः सालों में ना डायरेक्टर्स के पास में बहुत पावर्स आ गई, लेकिन उनकी कुछ भी अकाउंटेबिलिटी नहीं रही। तो अब नए बिल में विजिटर को अपॉइंट किया गया है। विजिटर की एक पोस्ट होगी जिसका कंट्रोल होगा डायरेक्टर अपॉइंट करने में। इसके अलावा बोर्ड ऑफ गवर्नर का चेयरमैन अपॉइंट करने में भी विजिटर का रोल होगा। बोर्ड को डिसॉल्व किया जा सकता है। ऐसे देखो बहुत सारे पॉइंट्स हमने डिस्कस किए थे कि अब कंट्रोल सरकार के हाथ में होगा। इस टेबल की सहायता से आप सारे पॉइंट्स को आसानी से रिवाइज कर सकते हो। देखो कुछ लोगों का ये भी डाउट है कि कहाँ पे ये समरी मिलती है। ओनली ias का जो चैनल है ना, टेलीग्राम चैनल, उसको आप ज्वाइन कर लीजिए। ये समरी आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में मिलेगी, आप यहाँ से जल्दी से रिवाइज कर सकते हो। तो स्लाइड्स के माध्यम से आपको रिवाइज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि इसमें कम पेज होते हैं, इसका आप प्रिंट भी निकाल सकते हो। जैसे कल के करंट अफेयर बिल्कुल चार पेज में थे, इस प्रकार से। फिर हमने आर्टिकल डिस्कस किया था सब कैटेगराइजेशन ऑफ ओबीसी से संबंधित। क्यों जरूरी है? क्योंकि सभी ओबीसी कम्युनिटीज को ना नहीं मिल पाया है लाभ रिजर्वेशन का, इसलिए कोटा विद इन कोटा की आवश्यकता है। सत्ताईस परसेंट ओबीसी का जो रिजर्वेशन है उसको भी अलग अलग ओबीसी कम्युनिटीज में डिवाइड कर दिया जाए। इसके लिए रोहिणी कमेटी गठित की गई थी 2017 में, छह साल हो गए, अब जाके इस कमेटी ने अपना रिपोर्ट सौंपी है प्रेसिडेंट को। डेटा भी है, जैसे देखो रोहिणी कमीशन ने एनालाइज किया कि 1.3 लाख सेंट्रल जॉब्स जो हैं, मतलब इन इतनी जॉब्स का डेटा एनालाइज किया था, 97 परसेंट जो बेनिफिट्स हैं 25 परसेंट कास्ट को हैं और 37 परसेंट ओबीसी कम्युनिटीज ऐसी हैं जिनको जीरो बेनिफिट मिला है रिजर्वेशन का।
तो इसलिए कोटा विद इन कोटा की आवश्यकता है। अब तो देखो सुप्रीम कोर्ट भी इस आइडिया पे ओपन है। सुप्रीम कोर्ट पहले ना 2005 की ई वी चेन्नैया केस में ना इस आइडिया के लिए ओपन नहीं था, बट अब सुप्रीम कोर्ट ओपन है। 2020 के केस में state of Punjab versus Devinder Singh case में सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि एस सी एस टी में भी अगर सब कैटेगराइजेशन करना है ना रिजर्वेशन के लिए तो हम ओपन है। मतलब 2005 में जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि हम ओपन नहीं है, उस जजमेंट को फिर से रिवाइज करने की आवश्यकता है। तो एक पाँच से ज्यादा जजेस की बेंच के पास ये फाइनली मामला भेजा जाए, क्या कास्ट के अंदर रिजर्वेशन के बेनिफिट्स के लिए एस सी, एस टी और ओबीसी के अंदर सब कैटेगराइजेशन होना चाहिए या फिर नहीं होना चाहिए। तो इस प्रकार से ये थी हमारी आज की discussion. Thank you, thank you very much for discussion.